Hi friends, welcome back to food folders channel. मैं हूं आपका होस्ट आशीष। तो आज हम बनाने जा रहे हैं chilli garlic noodles in Singapore style. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो Singapore chilli garlic noodle बनाने के लिए मैंने यहाँ गार्लिक लिया है। हम तकरीबन 4 से 5 गार्लिक क्लोव का इस्तेमाल करेंगे, एक छोटा प्याज, एक छोटा कैप्सिकम, एक छोटी गाजर और 2 फ्रेश रेड chilli है मेरे पास। और हम यहाँ सोया सॉस और विनेगर का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। और noodels यहाँ मैंने चिंग्स का हाका noodels लिया है। अगर आप चाहें तो कोई और noodels भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह। तो चलिए सबसे पहले हम अपने noodels उबाल लेंगे। और noodels उबालने के लिए मैं एक कढ़ाई में तकरीबन आधा लीटर पानी इस्तेमाल कर रहा हूँ। और याद रखिए, जब पानी अच्छी तरह उबल जाए तभी हम इसमें अपने noodels मिलाएंगे। तो चलिए अब हम हमारे पानी में हल्का सा उबाल आ गया है, तो अब हम इसमें अपने noodels मिला देंगे। हमें noodels को तकरीबन 5 से 6 मिनट उबालना है। तो चलिए अब हमारी noodels अच्छी तरह उबल चुकी है, तो इसको निकाल के अच्छे से स्ट्रेन कर लेते हैं। और स्ट्रेन करते टाइम याद रखिए इसमें ज़रा सा ही पानी नहीं रहना चाहिए, वरना noodels बहुत लंपी हो जाएंगे। तो चलिए हमने अपने noodels को स्ट्रेन कर लिया है। अब हम अपने वेजिटेबल की प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है और मैं इसमें तकरीबन 1.5 चम्मच तेल के डाल रहा हूँ। हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें अपना गार्लिक मिला देंगे, जिसे हमने बारीक काट लिया है। गार्लिक को हम लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे। हमारी गार्लिक में अच्छा सा लाइट ब्राउन कलर आ गया है। तो चलिए अब हम इसमें अपनी रेड chilli मिला देंगे, जिसे हमने पतला पतला काट लिया है। हमारे गार्लिक और chilli अच्छी तरह कुक हो चुके हैं। तो चलिए अब एक एक करके हम अपने वेजिटेबल्स मिलाना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम इसमें थोड़े प्याज मिलाएंगे। प्याज को हमने यहाँ पतला पतला स्लाइस कर लिया है। अब हम इसमें अपनी गाजर मिलाएंगे, जिसे हमने पतला लंबा लंबा काट लिया है, जिसे हम जूलियंस भी कहते हैं। तो चलिए आखिर में अब अपनी शिमला मिर्च में मिला देते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा विनेगर मिलाएंगे। मैंने यहाँ तकरीबन 10 ml vinegar लिया है। आप चाहें तो अपने noodels की स्पाइसीनेस एडजस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने मीडियम स्पाइसी बनाया है। और आखिर में हम इसमें एक छोटा चम्मच सोया सॉस का डालेंगे। इस Singapore style noodles में हमें सोया सॉस नॉर्मल noodles से थोड़ा कम ही रखना है।
तो चलिए अब हम इस पर अपने noodels मिला देंगे। noodels को हमें हल्के हाथों से मिक्स करना है। अगर आप इसे अच्छे से टॉस कर सकते हैं तो आप इसे टॉस भी कर सकते हैं। अगर आप टॉस नहीं कर पाते हैं तो आप इसे हल्के हाथों से हिला भी सकते हैं। सो गाइज, हमारे Singapore style noodles बन के रेडी हैं। सो आपको ये recipe कैसी लगी, just comment down below and don't forget to like, share and subscribe.